ओम शांती तो आज हम इन इसलाम का नौवा टॉपिक देखेंगे वो है स्लेवरी इन इसलाम तो आपने देखाऊगा कि बाइबल में भी और कुरान में भी स्लेवरी की भवतात है सनातन धर्म जो सबसे पुराना है जो 5000 साल से भी पुराना है और कुछ ग्रंद जो हैं वो 20,000 साल पुराने भी बताए गए हैं तो जो इतना पुराना धर्म है उसमें कहीं पर भी आपको दाख्स प्रथा और स्लेवरी नहीं मिले भी लेकिन जब आप कुरान या बाइबल देखेंगे तो दोनों में स्लेवरी आपको बहुतात मिलेगी और अगर आप कुरान पढ़ेंगे तो आपको पता चलेगा कि कैप्चर करने का मतलब ही था स्लेवरी बनाना तो मैं आपको एक शेयर करती हूँ तो रिलाइंस ऑफ दे ट्रेवलर ये एक बहुत ही ऑथेंटिक डॉकुमेंट है जिसको उम्दात अलसलिक कहते हैं तो ये कहता है, according to Sharia, when a kafir child or woman is taken captive by Muslims, they become slaves by the mere fact of their capture A captured woman's previous marriage is immediately annulled तो इसके अनुसार, शरिया के अनुसार, अगर कोई kafir, यानि कि कोई non-muslim, बच्चा, या औरत, या यानि महिला को अगर मुसल्मान बंदी बनाते हैं, तो वो अपने आप से slave हो जाती है, गुलाम हो जाती है by the mere fact of their capture, यानि कि अगर पकड़ लिया, तो गुलाम है ही शरिया के अनुसार, अगर किसी को भी पकड़ लिया, तो वो अपने आप से गुलाम हो गया, अगर वो non-muslim है तो, बच्चा या महिला, और अगर वो पकड़ी गई महिला, जो है, वो शादी शुदा है, तो उसकी शादी अपने आप से कैंसल मानी जाई, तो आपने देखा कि किस प्रकार से ये लोग शरिया जो है, कानून, कितना ही निर्दई कानून है, और कितना अनफेर है और महिलाओं को और बच्चों तक को ये गुलामी की उसमें खींचता है, गुलामी के नरक में खींचता है, और अगर आप काफिर हैं, तो मतलब आपको पकड़े जाने का, मतलब ही ये है कि आप अप गुलाम हो गए, अब अगली इनकी आयत देखते हैं, जिससे हम शो करें कि कितने जो थे ये लॉफुल था, तो कुरान की 33 चैप्टर की पचास्वी आयत है, O Prophet, lo, we have made lawful unto thee thy wives, unto whom thou hast paid their dowries, and those whom thy right hand possesseth, of those whom Allah hath given thee as spoils of war, and the daughters of thine uncle on the father's side, and the daughters of thine aunts on the father's side, and the daughters of thine uncles on the mother's side, and the daughters of thine aunts on the mother's side, who have emigrated with thee, and a believing woman, if she gives herself unto the Prophet, and the Prophet desire to ask her in marriage a privilege for thee only, not for the rest of believers, we are aware of that which we enjoined upon them are concerning their wives and those whom their right hands possess, that thou mayest be free from blame, for Allah is ever forgiving, merciful. तो ये 33 की पचास्वी आयाय ये कह रही है, कि ये बता रहा है मुहमद कि अल्ला ने कह दिया है, कि अरे नभी हमने तेरी को lawful कर दी है, तेरी बीवियां, मतलब तुमको तुमको तुम्हारी ये सारे मुसल्मानों के लिए हैं, कि तुमको तुम्हारी बीवियां जिनकी तुमने दहेश दिये हैं, और जिनको तुम्हारा right hand possess करता है, यानि कि जो तुम्हारे गुलाम हैं, मतलब जो युद करने के बाद, जो लड़ाई करने के बाद जो गुलाम बनाई हुई हैं, और वो भी दी हैं, जो तुम्हारे पिता की तरफ से जो तुम्हारे अंकल की बेटियां हैं, और जो तुम्हारे पिता की तरफ से जो आंट की बेटियां हैं, मतलब चाचा ताउ की बेटियां और बुआ की बेटियां, और तुम्हारे पिता की बेटियां हैं, और जो तुम्हारी मामाओं की हैं, वो सब तुम्हें उपलब्ड करा दी हैं, यानि कि बीवियां और जितने भी चाचा, ताउ, बुआ, मामा और मौसियों की बेटियां हैं वो सब तुम्हारे लिए हमने लौफुल कर दी है और अगर कोई औरत अपने आपको देना चाहे नभी को तो वो भी नभी के लिए है और जो नभी जिसको भी चाहे शादी करना व लेकिन वो औरों के लिए नहीं है और बाकी सब को हमने वो सब दिया है बीवियां और सारे गुलाम तो उन पर कोई दोश नहीं आएगा तो यानि की मुहमद ने जो है वो उन सब के लिए जितनी भी उनकी बहने थी मामा ताउ, मौसेरी, मौसेरी, चचेरी, ममेरी जितनी भी हैं वो सब लड़कियों से उन्हें शादी कर सकती है इसी को इंसेस्ट भी कहते हैं और इस तरह के हमने बायलोजी में देखा है कि इस तरह से इंसेस्ट के द्वारा करे गए बच्चे जो हैं वो जेनेटिकली वो होते हैं, रिटार्डेड होते हैं और उनका ब्रेन फंक्शन ठीक से नहीं जबलब होता और बहुत सारी जो बिमारियां हैं वो भी पास हो जाती हैं इसलिए जो है सनातनी कभी अपनी बहनों से चेरी, ममेरी और कोई भी फंस्ट कजन से शादी कभी नहीं करते हैं बलकि वो तो उनकी अल देखके और उस जो कास्ट में जो अल है वो सेम नहीं होनी चाहिए और अगर आप गाउं में जाएं तो गाउं में हर एक जो है वो कहते हैं कि जो लड़का है और लड़कियां ह तो एक अन गाउं के उससे शादी करते हैं, हर एक दूर के लोगों से शादियां पसंद करते हैं और जब कि आपने देखा कि कुरान में इस तरह से जो है वो शादियां कर रहे हैं अपनी ही बहनों से, उनके लिए lawful कर दी हैं, खेर ये तो woman के abuse में आना चाहिए अभी मैं जो है वो खाली गुलामों का बतारी हो, उनका कोई भी, उनके लिए कुछ भी उपलब्दी नहीं थी अगर वो पकड़ी जाएं तो बस इनकी गुलाम है और उनकी शादी भी हुई हो तो भी उनके लिए कोई छूट नहीं है उनकी शादी पुरानी कैंसल हो गई और इन से ये कैसा भी वहवार कर सकते हैं ये इनको लौफुल है ये सारी गुलाम जो है ये इनके कबजे में हैं और ये इनके लिए लौफुल है तो अब अगली आयत पर चलते हैं कि अगली आट मैं आपसे शेयर करती हूँ ये कुरान की है और 23 में की पांचवी और शटी कि ये बता रहा है कि जो believers हैं वो successful होते हैं ऐसे लोग जो की अपनी modesty यानि की अपनी chastity जो अपनी पवित्रता है उसको guard करें अपने private parts को except जो बीविया हैं और जो गुलाम हैं bond women in their possession for them they are free from blame यानि की जो जो गुलाम है और जो बीविया उनके possession में हैं उनको वो कैसे भी वो उनका possession है and उनके साथ वो कैसा भी वेवार कर सकते हैं उसके लिए उनको छूट है उनको कुल blame नहीं दिया जाएगा तो इस तरह से मैंने खाली कुछ main main आयतें लिये हैं बहुत सारी इनकी किताबों में सेम आयतें लिए हैं तरह तरह से तो मैंने खाली जो important है वो लिये हैं और सारी नहीं लिये क्योंकि मैं slide को बहुत truly point करना चाहती हूँ तो अब अगले आयत पर चलते हैं कि कैसे आप इसका proof दिखाती हूँ कि कैसे आप शादी शुदा जो है गुलामों से भी कर सकते हैं यह इनके law में लिखा हुआ है यानि कि सभी इसको follow करेंगे तो अब देखते हैं तो यह है चौथी की 24 वी आयत यह कुरान की and all married women are forbidden unto you यानि कि जितनी भी शादी शुदा ओरते हैं वो आपके लिए हराम है मतलब आप छू नहीं सकते उनको save those captives whom your right hand possess उन गुलामों को छोड़के जो कि आपका right hand possess करता है यानि कि सारे गुलामों को छोड़के बाकी की शादी शुदा ओरते हैं आपके लिए हराम हैं लेकिन गुलाम चाहें शादी शुदा हो तो वो ठीक है यह अल्ला की करफ से भेजी हुई तुमारे लिए सौगात है सौगात क्या मतलब डिकरी है मतलब लौ है यह कह रहा है कि यह एक अल्ला की मतलब सारी जो औरते हैं शादी शुदा वो आपके लिए उन्हें छोड़ दो लेकिन शादी शुदा गुलाम है वो तो आपकी हैं ही और यह तुमको जो है वो लौफल कर दी गई है ताकि तुम अपनी जो दौलत है उसे एक शादी में खर्चो ना कि व्याभिचार में और अगर आप जो है सित्रिक्त होते हो शादी करने में यानि कि किसी स्लेव से शादी करने में है तो give them their portion as a duty तो उनको भी मतलब शादी करने की जरूवत नहीं है पर अगर तुम है मन करता है तो तुम कर भी सकते हो उससे तुमको कोई सिंद नहीं लगेगा और उनकी जो डूटी है वो उनको देखे तो यहां हमने देखा कि जो है स्लेव वुमेन को आप जो है वो कर भी सकते हो और मैं आपको एक दिखाना और भूल गई इसके ही तरह से एक और है जो है यह सुनान अबू दाउद की 2155 वाली है इसमें अबू सायद Al-Khudri said the Apostle of Allah sent a military expedition to Autas on the occasion of the Battle of Hunan तो अबू सायद Al-Khudri ने कहा कि मुहमद ने एक military एक लड़ाकू वो भेजा अपना गैंग Autas में जो Battle of Hunan था उसके वक्त देए मेट देर एनेमी और फॉट विद देम तो उनोंने दुष्मनों से मुलाकात की और उनसे लड़ाई की देफेटेद देम और तुक देम Captives उनको उनोंने हरा दिया और उनको गुलाम बना लिया तो जो उनको गुलाम बना लिया तो जो ये मुहममद के जो वो थे गिरो के लोग थे उनको थोड़ी सी हिचकिचाहट हुई क्योंकि जो गुलाम ओरते थी उनका उनके जो पती थे वो तो बिलीवर नहीं थे तो उनके साथ सेक्स करने में उनके थोड़ा सा हिचकिचाहट हुई क्योंकि उनके पती भी वहां मौझूद थे तो उसी वक्त जो है वो मुहममद पे आयत उतर गई अल्ला की और वो ये कह रहा है कि उसी वक्त अल्ला की आयत जो है वो मुहममद पे उतर गई और उसने कहा कि जितनी भी शादी शुदा औरते हैं वो तो तुम्हें मना हैं पर जो गुलाम हैं वो तुमको जायस हैं उनके साथ इंटरकोस करना तो यहां भी आप देखते हैं प्रूफ कि जो है मुहममद ने शादी शुदा औरतों से भी जायस कर दिया इनक्या सेक्स करना तो अब देखते हैं कुरान की दूसरे चप्टर की 178 आयत देखती हूँ तो यह मैं शेर करती हूँ आप से ओ यह व बिलीब, रिटैलियेशन इस प्रिस्क्राइब फो यू इन दे मैटर अव दे मुर्डर्डर्ड तो इसने कहा कि तुम जो बिलीब करते हों सुनो कि बदला लेना तुमारे लिए बदला लेना बताया गया है तुमारे लिए जो जिसका खून हो गया उसके लिए बदला लेना बताया गया है तो फ्रीमेन के बदले फ्रीमेन, गुलाम के बदले गुलाम, औरत के बदले और जो तुम मैंसे अपने भाई को चोट पहुचा दे और फिर उसे फरगिव कर दे तो उसके लिए पेमेंट लो काइंडनेस में और ये तुमारे अल्ला की तरफ से एक दया है और जो इससे अलग होगा, मतलब इसका इसको फॉलो नहीं करेगा तो उसको मतलब पनिश्मेंट मिले तो इसमें आपने देखा कि जो है वो मुहमद ने ये कहा है कि कैसे आई जैसे आई फॉर न आई है तो इस तरहे मुर्डर्ड के बदले मुर्डर्ड पर हमने पिछले उसमें देखा था टॉर्चर में कि मुहमद खुद जो है उसके साथ जो चोरी करता था तो उसके साथ व कि गुलाम के बदले गुलाम औरत के बदले और और एंगे इसमें बहुत ौपुकर नहीं है क्योंकि जब यह और तो जिनकी महिलाओं को इन्हों तो एक गिरोव का एक आदमी मुहम्मद के पास आया और उसने का कि अब हम क्या करें हमारी बीबियां तो जो थी घर में ही बैठी हुई थी तो क्या हम एक औरत के बदले औरत दे दें तो इस तरह के बहुत सारे कॉंप्लिकेशन्स आएंगे और जहां भी मुहम्मद को अपना फाइदा जो है नुकसान नजर आता था तो वहां वो बस चेंज कर देता था तो अब हम देखते हैं कि कैसे नकेवल ये किसी भी को पकड़ लेते थे काफिर के बच्चे और ओरतों को और उनका पकड़ा जाना का मतलब ही था कि वो गुलाम थे और ये भी नहीं गेखते थे कि वो शादी शुदा हैं उनके पतियों के सामने उनके साथ सेक्स करते थे और अब अगली आयत में हम देखेंगे कि कैसे ये उनको बेचते थे तो next में मैं शेयर करती हूँ बेचने वाली आयत तो इसमें हम देखते हैं कि ये है ये है सुनान इबन माजा की 2517 तो जबीर बिन अब्दुल्ला वस हर्ट तु से तो जबीर बिन अब्दुल्ला को सुना गया ऐसा कहते हुए We used to sell our slave women and the mother of our children उमाहत अवल दीना when the prophet was still living among us and we did not see anything wrong with that तो अब जब ये जो पकड़ी गई ओरतें थी जो इन के साथ वह सेक्स करते थे तो उनके साथ बच्चे भी करते थे तो ये उन ओरतों को आगे बेच देते थे we used to sell our slave women मितलब हम अपने अपने जो गुलाम ओरतें थी उनको बेच देते थे और वो मदर भी होती थी हमारे बच्चों की लेकिन फिर भी ये जो है उनको बेच देते थे और जो उस समय मुहमद भी इनके साथ रहता था और उसने कुछ भी इसको बुरा नहीं समझा और ये वो बता रहा है जबीर बिन अब्दुल्ला कि जो है वो गुलाम जो थे और जो बच्चों की माता ही भी होती थी, उनको भी ये बेच देते थे, तो आप सोच सकते हैं कि इनके अंदर इंसामियत नाम की कोई चीज ही नहीं थी, यद भी वो उनके साथ उनकी बच्चे हुए होते थे, वह हम एक कुत्ता भी अपने घर में रख लेते हैं, तो हमें उसके साथ emotions हो जाते हैं, हमें उससे प्यार हो जाता है, एक उत्ता भटक के हमारे यहां आ गया था, तो दो-तीन दिन में हमें उससे प्यार हो गया, जब तक उसका मालिक हमें मिला, तब तक हमें उससे प्यार हो गया, फिर हमें दुख हुआ, हमें याद आई उसकी, लेकिन ये लोग इतने शैतानियत के दरिंदे हैं कि ये लोग उन औरतों को पकड़ के उनके साथ सेक्स करते थे उनके पतियों के सामने और फिर उनके साथ बच्चे भी प्यादा करते थे लेकिन बच्चे होने के बाब जूद इन्हें ऐसा कोई भी शरम नहीं थी कि उनके साथ हम बिस्तरी कर इन्हें कोई भी उनके साथ attachment नहीं थी, वो उनको वैसे ही बेच देते थे, जब कि उनके बच्चों की माताएं होती थी, वो तब भी बेच देते थे, यानि कि कितनी ज़्यादा cruelty आपने देख ली इनकी, तो अब इससे आगे मैं क्या कहूँ कि आप खुद सोच सकते हैं कि दरिंदगी की सारी इन्होंने हदें पार कर दी थी, तो मैं इसी बात पर खतम करती हूँ और ऐसे तो बहुत सारे हैं, थेंक यू कुल्दीप कह रहे हैं कि मैं यूर वेरी बोल लिडी, थेंक यू सो मच, मैं मरना तो सभी को है एक दिन, और जो है मैं सच्चाई को फॉलो करती हूँ और इसलिए मैंने बहुत सारे रिलिजिन्स के थूप मैं होती हुई आई हूँ और मेरी ये जर्नी है, मैं चीज़ें करी, लेकिन कुछ पल जब ऐसे आये, जब मैंने जिहादियों को सुना, कि बहुत लोगों की जान लेने के बाद वो सोच रहे हैं कि वो पैराडाइस में जाएंगे, तो फिर मुझे लगा कि ये सच नहीं हो सकता, तो मैंने खुद देखा, कुरान में ऐसा लिख कर रही है, मतलब मैं क्या कर रही हूं, मैंने क्या गलत किया है, क्या आप मेरे से बातशीत करने आएंगे, तो मैं आपको लिंक भेजू, या आप एक्स्ट करना पसंद करेंगे, या आप आना चाहते हैं लाइप मेरे से बात करने के लिए, क्या मैं आपको इंविटेशन भ मुझे नहीं पता कि आप क्या कह रहे हैं कि मैं क्या कर रही हूं मतलब मैं ये वीडियो क्यों बना रही हूं मुझे कोई डर नहीं है मैं यहाँ नहीं रहती हूँ, मैं कैनेडा में रहती हूँ और दूसरी बात यह है कि मुझे किसी से डर नहीं पड़ा, सच्चाई में बोलती हूँ मेरे साथ मतलब किस तरह से, मुझे समझ में नहीं आ रहा क्या आप मेरे उसमें लाइब आएंगे, मैं आपको लिंक भीजूँ तो मैं लिंक कहां से भीजूँ आपको इन्वाइट का यह तो नहीं है इन्वाइट मैंने आपको लिंक भीज दिया है, अगर आप बात करना चाहते हैं तो हाँ मैंने पहले तो कुछ वीडियो से इस पर बनाए हैं कि जो हमेशा मौमिन लोग कहते हैं सनातनियों के लिए कि वो क्यों अगर थे हनवान जी और सीता की उमर भी चोटी थी तो मैंने इन सब पर बनाए चोटे-चोटे वीडियो और भी मैंने एक साइट देखी थी वेद का भेद और उसमें बहुत ही गंदी-गंदी बाते लिखी थी सनातनियों के लिए और गलत-गलत जो है वो बाते लिखी थी तो मैंने खुद से खोल के देखा क्योंकि अगर ऐसा बुराई होती सनातन में तो मैं उस सनातन को एकसेप्ट ही नहीं करती तो मैं हर एक चीज़ रिसर्च करती हूं खुद से किसी और के कहने पर चाहें वो कितना भी विश्वस न है क्यों नहों मैं नहीं फॉलो करती तो मैं खुद से रिसर्च करती हूं तो कुलदीप सिंग जी आप जो है इस मैंने आपको लिंक पहज़ती है अगर आप लाइब आना चाहें मेरे साब चैट कर सकते हैं और आपको शकल दिखाने की जरूवत नहीं है उसमें आपकी के लिए किसी को डरना नहीं चाहिए और मेरा एक तो मकसद ये है कि मैंने ये प्लेलिस्ट बनाई है इन हिमानिटी इन इसलाम और इसका ये नौवा पॉइंट था आज और फिर आज दुपैर को मैं इसका दस्वा नहीं आज दुपैर को मैं सनातन पे करूंगी कि ब्रह्मा और सरस्वती का क्या रिलेशन्शिप है क्योंकि ये भी बहुत लोग मुझसे कई बार टॉंट मारते हैं ठीक है आज नहीं करना चाहते तो कोई बात नहीं आप मैं दुपैर को बारा बज़े एक और करूंगी वो मैं करूंगी ब्रह्मा और सरस्वती के उपर क्योंकि वो म मुझे बहुत अच्छा नगा कि आप आए और मुझे कोई financial support नहीं चाहिए पर मुझे शरमदान चाहिए आपसे जो भी मेरे इस पर आते हैं उनसे शरमदान चाहिए मतलब कि आपको दो लोगों को at least ये information आगे पास करनी है तो उनको चाहें मेरी playlist भेज दीजे मेरे videos की मतल लिंक्स भेज दीजे उनको और अगर आपने मुझे like, share और subscribe नहीं किया तो please कर लिए और बस ये ही मैं कहना चाहती हूँ आगे आपके कोई questions हैं तो वो मैं ले सकती हूँ थैंक्यू आप आए मैं तो कई बार अकेले ही होती हूँ मुझे कोई भी नहीं सुनता हिस्टमे क्योंकि बहुत सारे लोग होते हैं वो बहुत सारी streams चल रही है Adam Seeker की और आज मैंने एक Adam Seeker की शीक में एक गोपाल को देखा brother गोपाल और वो ये कहराता की सनातिमियों में ये लिखा है कोई शीला प्रभुपाद में एक गीता बनाई है उसमें उसने कहा है कि जो ये लोग जो नहीं नॉन बिलीवर्स हैं ये डेवल हैं पर ये सारे चीज़ें जो हैं वो Christianity और इसलाम दोनों में हैं कि ये लोग मूर्थी पूजब को डेवल बोलते हैं लेकिन सनात्र में ऐसा नहीं है और शीला प्रभुपाद ने बहुत ही काम किया है बड़ा और इ अगला अगला टॉपिक जो होगा इस प्ले लिस्ट में होगा फोर्स्ट कनवर्जन और आप जो हैं अगर आपने वो किताब नहीं पढ़िये लाइफ आफ मुहमद बाय अली सिना तो आप वो पढ़िये वो बहुत अच्छी किताब है और आपको ये भी पढ़नी चाहिए वेन आमिर मेट अनुशका ये किताब मेरे को अमेज़ून पे मिली और बहुत अच्छी किताब लगी मैज़ी है ये लब जिहाद पे है ठीक है फिर अब आपके पास कोई क्वेशन नहीं है तो फिर मैं ये स्ट्रीम एंट करती हूँ और फिर दोपहर को मैं फिर से दूसरी स्ट्रीम प्याँगी आपका दिन सुख में बीते हैं लाइट शेर और सब्सक्राइब करें और मुझे श्रमदान अवश्य दे दो लोगों को एटलीस्ट ये इंफरमेशन पास करें ओके बाए